Hello guys, happy new year everyone and this is me Ziaul Hasan and you are watching Hasan Art Studio. आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं आपके painting के practical के बारे में कि practical कैसे लिया जाता है और practical कैसे कंडक्ट होता है और टू practical आपके कैसे होते हैं। फर्स्ट practical में क्या आपको बनाना है, सेकंड में आपको क्या बनाना है और आपकी पोर्टफोलियो कैसे बनती है और, अ, कितनी आपको उसके अंदर पेंटिंग्स बनानी है, कैसे कैसे आपको पेंटिंग्स उसमें बनानी है और वाइवा में क्या पूछा जाता है या कैसे वाइवा लिया जाता है। तो आज हम उसी सब के बारे में बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आपको दिख रहा होगा यहाँ पर painting code 049 class 12 2023 and 24 के लिए ये आपका सिलेबस होने वाला है। तो इसमें अब हम देखेंगे तो ये practical होता है, इसका टाइम 6 आवर्स होता है जिसमें 2 practical होते हैं 3 एंड 3 आवर्स के। ओके, और यहाँ पर मैक्सिमम मार्क्स आपके 70 होने वाले हैं। तो ये 70 मार्क्स कैसे होते हैं उसके बारे में बात करेंगे, वेटेज क्या है मार्क्स का, कैसे आपको मार्क्स मिलते हैं और practical में कैसे आपकी कॉपीज़ चेक करी जाती हैं या कैस, किस बेस पे आपको मार्क्स दिए जाते हैं। अब यहाँ पर यूनिट 1 में बात करेंगे तो इसमें होता है नेचर एंड ऑब्जेक्ट स्टडी। तो नेचर एंड ऑब्जेक्ट स्टडी में जो आपका आता है वो होता है, अ, जैसे, अ, नेचुरल चीज़ें होती हैं जिसमें फ्लावर्स एंड वेजिटेबल्स या फिर फ्रूट्स आ जाते हैं। तो ये चीज़ें आपको सामने से देख के बनानी होती हैं, अ, नेचुरल एंड ऑब्जेक्ट स्टडी में। एंड दूसरा आता है painting कॉम्पोजिशन। Painting कॉम्पोजिशन में आपको करना होता है, कोई भी यहाँ पर टॉपिक दिए जाते हैं आपको, 5 टॉपिक दिए जाते हैं, एक्सटर्नल एंड इंटरनल एग्जामिनर के दोनों मिलके आपको 5 टॉपिक देते हैं, उसमें से आपको एक टॉपिक चूज़ करके बनाना होता है। एंड ये 25 एंड 25 मार्क्स के होते हैं। फिर बचता है 20 मार्क्स। तो ये होता है आपका पोर्टफोलियो जो फाइल बनाते हैं आप लोग, तो उसमें आपने क्या-क्या बनाया है पूरे साल वो सारी चीज़ का आपको यहाँ पर, अ, रिकॉर्ड देना होता है। तो ये सब मिला के होता है आपका 70 मार्क्स का। अब इस पे हम डिटेल में बात करते हैं कि इसे कैसे आपको बनाना होता है या क्या आपको इसमें करना होता है। तो जब नेचर एंड ऑब्जेक्ट स्टडी की बात करते हैं तो इसमें होता है सामने आपके कोई ऑब्जेक्ट या फिर, अ, natural object like, अ, फ्लावर, फ्रूट या फिर वेजिटेबल्स आपके रखे जाते हैं, तो उसमें आपको सामने से देख के बनाना होता है। यहाँ पर एक साइड से ही लाइट पड़ेगी, लाइक जैसे कोई ये ऑब्जेक्ट है तो इसमें अभी मेरे फेस पे भी लाइट इधर से पड़ रही होगी, तो इधर से एक हाईलाइट होगा और इधर से थोड़ा शेडो रहेगा जब इधर कोई लाइट नहीं होगी। तो ऐसे उसमें डेप्थ दिखानी होती है जो भी आपका ऑब्जेक्ट आपके सामने रखा जाएगा। तो ऐसा कुछ आपको बनाना होता है। और दूसरा जब हम बात करते हैं painting कॉम्पोजिशन की, तो इमेजिनेटिव पेंटिंग्स आपको बनानी है जो कि लाइफ या नेचर, लाइफ एंड नेचर से रिलेटेड ही बनेगी, और ये हो सकती है वाटर कलर और पोस्टर कलर में। तो इन दोनों मीडियम में आप ये पेंटिंग्स बना सकते हैं।
और ये painting जो है इमेजिनेटिव होगी और ये आपके सामने नहीं रखी हुई होगी, तो ये आपको अपनी इमेजिनेशन से बनानी है और वो भी वही बनानी होंगी जो आपको टॉपिक दिए जाएंगे। तो यहाँ पर आपको चार पांच टॉपिक दिए जाएंगे एक्सटर्नल और इंटरनल एग्जामिनर द्वारा, तो वो आप यहाँ पर बना सकते हैं। फिर आता है पोर्टफोलियो। तो पोर्टफोलियो में आपको क्या करना है, यहाँ पर है record of the entire year performance from the sketch to, to finish product. तो यहाँ पर जो भी आपने बनाया है तो स्टार्ट से लेके फिनिश तक आपने कैसे उनमें वर्क किया है वो आपका यहाँ पर देखा जाएगा। यानी कि एक स्केच बुक होगी या फाइल कह सकते हैं उसे, तो वो पूरी फाइल आपको लेकर के जानी होगी। और दूसरा यहाँ पर four selected nature and object study exercise in any media done during the session. तो यहाँ पर पूरे सेशन में आपने किसी भी कलर में, किसी भी स्केच या कुछ में भी आपने जो भी फोर वर्क करे हैं नेचर या ऑब्जेक्ट स्टडी लाइक जो स्टिल लाइफ है, तो उसमें से सेलेक्टेड चार आपको अलग से निकाल करके लेके आने होंगे। या फिर अभी ऐसा क्या होता है कि एक फ़ाइल ही सबमिट कर देते हैं, उसके अंदर सब कुछ रहता है, बीस तीस painting बनी रहती है उसके अंदर और वही फाइल आप वहाँ पर सबमिट कर देते हैं, तो वही आप ले जा सकते हैं जिसमें आप ये सारे वर्क कर सकते हैं। या फिर आप अलग से भी इन सारे वर्क को आप कर सकते हैं। जैसे आपने इंपीरियल शीट ली, एक आपने चार्ट लिया, चार्ट के दो पीस करे तो वो इंपीरियल साइज़ आ जाएगा आपका। तो उस पर आपको कोई भी drawing बनाई है आपने तो वो चार सेलेक्टेड drawing जो बहुत अच्छी होंगी आपकी, वो सेलेक्टेड drawing आप एक एनवलप में करके ले जा सकते हैं, या फिर आप पूरा फाइल के अंदर ही बना सकते हैं। वो आप अपने टीचर से कंसर्न कर सकते हैं जो भी आपके स्कूल में painting टीचर हैं। और दूसरा फिर आता है two selected work of painting composition done by the candidate during the year. तो यहाँ पर आपने पूरे साल में जो भी कंपोजिशन वर्क करें, कंपोजिशन में होता है कोई स्टोरी बेस्ड drawing होती है, तो उसमें आ, कोई भी आपने जो वर्क करें वो वहाँ से टू सिलेक्टेड वर्क उसमें रख सकते हैं आप एनवलप में, अगर आप एनवलप बना रहे हैं, अदरवाइज़ आप फाइल के अंदर ही कर सकते हैं। और तीसरा आपका आता है one selected work based on any Indian folk art painting. तो यहाँ पर भी आपको इंडियन फोक आर्ट पेंटिंग्स भी बनानी है, तो इसमें कोई भी आप इंडियन फोक आर्ट बना सकते हैं, जो भी आपका मन करता है वो आप painting यहाँ पर बना सकते हैं। ये एनसीईआरटी में पीछे के साइड में जो लास्ट पेज है, लास्ट चैप्टर है, उसके अंदर यहाँ पर सब दे रखा है। ये बहुत सारी इसमें जो इंडियन फोक आर्ट है वो दे रखी है, वहाँ से आप बना सकते हैं। फिर यहाँ देखते हैं नीचे क्या दिया गया है नोट। तो यहाँ पर जितने भी वर्क आपने पूरे एंटायर ईयर में करे हैं तो उसको पहले ही सर्टिफाइड करा हुआ होना चाहिए स्कूल की अथॉरिटी द्वारा, यानी कि उसमें स्टैम्प वगैरह लगी होनी चाहिए जो भी आपका वर्क है, एंड then ये सारे सबमिटेड होने चाहिए आपके स्कूल में या फिर आपके स्कूल टीचर के पास। और फिर उसमें एक और नोट दे रखा है, एक अगर आपका practical हो जाएगा उसके बाद आपको वन आवर का ब्रेक मिलना चाहिए ताकि आप अपना पेट पूजा कर सके, फिर then दूसरा practical स्टार्ट करें।
The timetable uh, to be so framed to allow to the student work continuously for minimum two periods at a stretch. तो यहाँ पर जो ये दे रखा है सेकंड वन, तो ये है uh, जब आपका पूरे साल में स्टडी होती है तो कैसे आप अपने बच्चों को यहाँ पर uh, दो कंटिन्यूस लेसन दे सकते हैं ताकि वो जो वर्क कर रहे हैं वो कंप्लीट हो सके, क्योंकि हाफ एन आवर या फोर्टी मिनट्स में आपका कोई वर्क कंप्लीट नहीं होने वाला, तो इसलिए दो लेसन स्ट्रेच कर दें, दोनों एक जगह मिला दें या दो लेसन दे दें पेंटिंग को, ऐसा यहाँ पर दिया गया है। को एवेल्युएशन कैसे होता है practical का वो यहाँ पर दिया गया है। तो सबसे पहले अगर हम नेचर स्टडी की बात करें तो इसमें ड्राइंग के टेन मार्क्स दिए गए हैं। लाइक जो भी आपने ड्रॉ करा है तो उसका कॉम्पोजिशन जो है वो कैसे, कॉम्पोजिशन लाइक पूरा पेपर है तो उसमें आपने साइड में तो नहीं पहुँचा दिया है, ऊपर तो नहीं कर दिया है, नीचे ज़्यादा तो नहीं कर दिया है, तो आपका वो सेंटर में होना चाहिए, पेपर के हिसाब से ही होना चाहिए। ऐसा नहीं कि बहुत बड़ा बना दिया पेपर से बाहर निकल जा रहा है, या बहुत छोटा बना दिया पेपर इतना बड़ा है और उसमें बहुत छोटा बना दिया, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। कंपोजिशन बिल्कुल सही होना चाहिए ड्राइंग जो उसकी है। और उसमें पर्सपेक्टिव का भी आपको ध्यान रखना है कि जो चीज़ आगे रखी हुई है वो आगे ही रखी हुई दिखनी चाहिए और जो पीछे रखी है वो पीछे ही रखी हुई दिखनी चाहिए। थोड़ा थ्री डी लुक आना चाहिए, रियलिस्टिक बेस्ड। यहाँ पर अगर आप शेडिंग भी कर रहे हैं तो डार्क एंड लाइट की शेडो जो है आप दिखाएं उसमें ताकि थ्री डी लुक आए। देन सेकेंड आता है treatment of media and colours. तो यहाँ पर जो भी आप जैसे अगर शेडिंग कर रहे हैं तो उसका आपने ट्रीटमेंट कैसे करा है, लाइक कैसी टेक्निक यूज़ करी है उसे आपने करने में, और अगर कलर कर रहे हैं तो कैसे आपने कलर करा है, वो चीज़ यहाँ पर देखी जाएगी, जिसके फाइव मार्क्स हैं। फिर आता है ओवरऑल इंप्रेशन। ओवरऑल इंप्रेशन क्या है, जब आप पूरा अपना जो भी ऑब्जेक्ट है, सब्जेक्ट जो भी ड्राइंग कर रहे हैं वो कंप्लीट हो जाता है, जब आपका एग्जामिनर उस पेंटिंग को देखेगा तो उसे देख के लगना चाहिए या वाओ या दिस इज़ वेरी नाइस। एक बार ही देख के ना ऐसा लगना चाहिए कि हाँ इससे अच्छा तो हो ही नहीं सकता था, ये बहुत अच्छा बनाया है। तो यहाँ पर ऐसा कुछ इंप्रेशन, जो ओवरऑल इंप्रेशन है ड्राइंग का वो बहुत सही पड़ना चाहिए, तो उसका होता है टेन मार्क्स, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव मार्क्स। लेकिन ओवरऑल ही इंप्रेशन देखा जाता है, ये ड्राइंग, मीडिया, ट्रीटमेंट एंड ये तो देखा ही नहीं जाता है, डायरेक्टली देख के हाँ भाई इतना सही लग रहा है तो ट्वेंटी फाइव मार्क्स दे देते हैं इसको, ऐसा ही होता है। नेक्स्ट आता है पेंटिंग कॉम्पोजिशन। तो पेंटिंग कॉम्पोजिशन में भी ऐसा ही है कि आपने कॉम्पोजिशन कैसे बनाया, उसका अरेंजमेंट कैसे है, आ, तो उसमें क्या होता है, जैसे कॉम्पोजिशन है, कोई इसमें स्टोरी बना रहे हैं आप, प्लेइंग क्रिकेट का बना रहे हैं, तो उसमें क्रिकेट को आपने कैसे डिपिक्ट किया है, जैसे कि एक बैटिंग कर रहा है बल्लेबाज और उसके पीछे स्टम्प्स हैं और सारे चीज़ उसमें अरेंजमेंट ना बिल्कुल सही है, आपको देख के लग रहा है कि हाँ ये क्रिकेट खेला जा रहा है, पूरा लाइव सीन दिख रहा है ऐसे, और ये थोड़ा रियलिस्टिक बेस्ड होना चाहिए। एंड फिर आता है ट्रीटमेंट ऑफ मीडिया या मीडियम जो भी है, कलर कैसे यूज़ करें आपने, कैसे बनाया है वो उसमें, तो कलर कैसे यूज़ करें, ये सारी चीज़ देखी जाएगी। उसमें शेड्स कैसे हैं कलर के, और जैसे भी आप कलर करते हैं उसके फाइव मार्क्स होते हैं। फिर आता है Originality, creativity and overall impression. तो यहाँ पर ओरिजिनलिटी मतलब बिल्कुल रियलिस्टिक लग रहा है कि नहीं लग रहा है, वो रियलिस्टिक कितना बनाया आपने, वो यहाँ पर देखा जाता है। फिर उसका क्रिएटिविटी देखी जाती है, कैसी क्रिएटिविटी आपकी उसमें है, एंड द ओवरऑल इम्प्रेशन, वही एक बार देख के लगेगा हाँ भाई क्या बात है, बहुत बढ़िया सही बनाया, तो आपको फुल मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक है। Portfolio assessment, record of the entire year performance from sketch to finish product, ये जो हमने ऊपर बात करी थी वही है। तो ये सारा कुछ आपको जो, जो भी आपने दो साल में कराया, एक साल में कराया, तो वो सारा आप लेकर के आएंगे। And four selected nature and object study exercise in any media, तो जो भी आपने, अ, नेचर या ऑब्जेक्ट स्टडी करी है फोर, वो आप सिलेक्टेड यहाँ पर लेकर के आ सकते हैं। थर्ड में आता है two selected painting composition prepare by the candidates, कोई भी टू सेलेक्टेड कॉम्पोजिशन जिसमें कोई स्टोरी हो, स्टोरी दिख रही हो, ठीक है, वो हो गया। देन आता है one selected work based on any Indian folk art, तो यहाँ पर कोई भी एक सेलेक्टेड वर्क जो भी इंडियन फोक आर्ट का हो वो यहाँ पर आप लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये था आपका पूरा सिलेबस। क्वेश्चंस का फॉर्मेट कैसा हो सकता है, तो यहाँ पर आपको, अ, वही देखना है कि कोई, अ, सामने ऑब्जेक्ट या सब्जेक्ट रखा जाएगा जो भी, तो वो आपको वहाँ से देख करके बनाना है। और, अ, स्कूल और, अ, टीचर्स को ये ध्यान रखना है कि उसमें, अ, पर्दा लगा होना चाहिए उसके पीछे भी और उसके, अ, फोरग्राउंड में भी होना चाहिए जिस चीज़ के ऊपर वो रखा हुआ है, ठीक है, वहाँ पर भी एक, अ, पर्दा होना चाहिए, बट दोनों अलग-अलग कलर के पर्दे होने चाहिए। एंड देन जो दूसरा कॉम्पोजिशन है, कॉम्पोजिशन में क्या है, यहाँ पर फाइव या सिक्स सब्जेक्ट दे रखे हैं जिसमें से आप यहाँ पर चूज़ कर सकते हैं, और ये दोनों ही, अ, इंटरनल एंड एक्सटर्नल एग्जामिनर को दोनों को मिलके यहाँ पर डिसाइड करना है कि आपको क्या बनवाना है। अफेयर्स ऑफ फैमिली प्रोफेशंस, तो यहाँ पर फैमिली के जो प्रोफेशनल चीज़ें हैं, प्रोफेशनल जो भी काम करते हैं वो उन चीज़ की यहाँ पर, अ, डेली लाइफ में जो भी करते हैं उससे रिलेटेड यहाँ पर कुछ आ सकता है। और तीसरा गेम्स एंड स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़, तो गेम्स कोई भी गेम्स हो सकता है, स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ लाइक जिम वगैरह, ये सारी चीज़ें हो सकती हैं, कुछ भी यहाँ पर आपको दिया जा सकता है। नेचर में आप दे सकते हैं लैंडस्केप वगैरह, और उसमें क्या होगा कि लैंडस्केप है, एक गांव का कोई सीन दे दिया, उसमें एनिमल्स हैं और उसमें कुछ लोग जा रहे हैं, कुछ चारा काट के लेकर के आ रहे हैं, तो ऐसे कुछ यहाँ पर दिखा सकते हैं। फैंटेसी में आप कुछ भी बना सकते हैं, जो भी आप फैंटेसाइज कर सकते हैं, अ, अपना, तो वो यहाँ पर आप बना सकते हैं। एंड फिर आता है national religious culture historical and social events and the celebrations, तो यहाँ पर जितने भी हमारे, अ, सेलिब्रेशन होते हैं, नेशनल सेलिब्रेशन हो गए या शादी वगैरह होते हैं, तो ये सारी चीज़ें आप उसमें से कुछ भी आप बना सकते हैं, या जो टीचर देता है इनमें से वो आप वहाँ पर कर सकते हैं। वाइवा के लिए हम एक अलग से वीडियो बनाएंगे, तो उसमें हम डिस्कस करेंगे सारा कि वाइवा में क्या पूछा जाता है और कैसे वाइवा लिया जाता है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप ये आपको समझ आया होगा। Thank you for watching.